सिवनी में महिलाओं ने शपरा थाना पहुंचकर शराब और नशीले पदार्थ की बिक्री बंद करने के लिए गुहार लगाई इन महिलाओं ने कहा कि पुरुष सरकार से मिलने वाला राशन बेश कर शराब पी रहे हैं महिलाओं ने अपने अधिकार और परिवार को एक जूट रखने के लिए शराबी पूर्षों का विरोध करना शुरू कर दिया है जिसका उधारण सिवनी जिले के अंजानिया गाउं में देखने को मिला जहां महिलाओं थाने पहुंची और थाना प्रभारी से गुहार लगाई गाउं में शराब और नशीले पधारतों की बिक्री पर रोक लगाई जाए महिलाओं ने बताया कि सरकार से मिलने वाले राशन को बेच कर उनके घर के पुरुष शराब पी जाते हैं जिससे महिलाओं परिशान है और उन्होंने चेतावनी दी है कि अगर पुलिस शराब बेचने वालों पर कठोर कारेवाही नहीं करेगी तो वे अपने स्तर पर कारेवाही करेंगी और शराब पीने और बेचने वालों के घर में घुस्त कर उनकी जम कर पिटाई करेंगी इस पर पुलिस ने बहिलाओं को कारेवाही करने का आश्वासन दिया है। करने का आश्वासन दिया है।